नमस्कार बच्चों, कक्षा छः एक्सरसाइज 3.4 का क्वेश्चन दो आज हम शुरू करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है, निम्न के सार्वगुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो बच्चों, पहले प्रश्न में भी हमने सार्वगुणनखंड निकाले थे, दूसरे प्रश्न में भी हम सार्वगुणनखंडों को निकालेंगे। आइए बच्चों हम देखते हैं। देखिए हमारे पास तीन संख्याएं हैं, आपको याद होगा हम कैसे करते हैं। ऊपर संख्या लिखते हैं चार, यहाँ हम लिख लेते हैं आठ और यहाँ हम लिख लेते हैं बारह। अब हम इन तीनों के गुणनखंड देखेंगे। देखिए चार किसके पहाड़े में जाएगा, एक के पहाड़े में एक चौके चार और दो के पहाड़े में दो दूनी चार, और किसी के पहाड़े में चार नहीं आता। आठ, देखिए एक गुना आठ, उसके बाद दो चौके आठ, तीन के पहाड़ में नहीं जाता, चार हमने लिख लिया, पाँच छः एक सात के पहाड़ में नहीं जाता, आठ हमने लिख लिया। इसी प्रकार से बारह, एक गुना बारह बारह, दो के पहाड़ में जाता है दो छः के बारह, और तीन के पहाड़ में भी जाता है तीन चौके बारह। अब बच्चों प्रश्न एक में हमारे पास सिर्फ दो संख्याएं थी, उनका सार्वगुणनखंड था। प्रश्न तीन में हमारे पास तीन संख्याएं हैं, तो कोई बात नहीं, हम तीनों को लिख देते हैं। देखिए चार के गुणनखंड, चार के गुणनखंड लिख दीजिए, एक दो, दो लिख दिया, चार। इसी प्रकार से आठ के गुणनखंड, आठ के गुणनखंड कौन से होंगे, एक दो चार और आठ। अब हम लिखेंगे बारह के गुणनखंड। तो ये तो आपको बहुत आसान लगेगा बच्चों, ये आपके सामने सब कुछ लिखा हुआ है और हमने सिर्फ इसमें पहाड़ों का प्रयोग होना है और कुछ नहीं। बारह के गुणनखंड देखिए, एक एक दो तीन चार छः और बारह। अब हमें निकालना क्या है बच्चों, सार्वगुणनखंड। तो जैसे हम पहले प्रश्न में हमने दो में देखा था सार्व, अब हम तीनों में सार्व देखेंगे, यानी सार्वगुणनखंड ऐसी संख्याएं होंगी जो तीनों में होंगी। देखिए एक यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, एक एक एक, इसको सर्कल कर दो और एक यहाँ लिख दो। दो यहाँ भी है, दो यहाँ भी है, दो यहाँ भी है, जो तीनों में होगा वही हमने लेना है। देखो चार यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो चार।
उसके बाद देखिए आठ, यहाँ है, यहाँ नहीं है, यहाँ भी नहीं है, तो आठ सार्व गुणनखंड नहीं होगा। इसी प्रकार से तीन यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, छः और बारह यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है। इसका मतलब सार्व गुणनखंड सिर्फ यही है, यानी सिर्फ यही तीन संख्याएं हैं जो चार के भी गुणनखंड है, आठ के भी गुणनखंड है और बारह के भी गुणनखंड है। तो सार्व गुणनखंड तीनों का लेना है, जो तीनों का गुणनखंड होगा वही सार्व गुणनखंड कहलाएगा। तो ये तीन संख्याएं हैं एक, दो और चार, ये चार, आठ और बारह के सार्व गुणनखंड है, यानी ये तीनों संख्याएं चार, आठ और बारह इन तीन संख्याओं के टेबल में आती हैं। तो आशा करता हूं तीन संख्याओं का ये सार्व गुणनखंड निकालना आपको आ गया होगा। धन्यवाद। इसका दूसरा भाग देखने के लिए आप हमारा अगला वीडियो देख सकते हैं। धन्यवाद।